जब घर पे अनानास आए तो ऐसी इच्छा होती है कि मतलब कोई जूस बना कर दे दे। तो चलिए आज हम ना जूस बनाते हैं। यानी कि अगर जूस ना भी बना पाए तो उसके पीसेस भी इतने स्वादिष्ट होते हैं कि आपकी इच्छा होगी कि अगर जूस बना तो ठीक है, नहीं तो चलो इसके पीसेस करके खा लेते हैं। तो इसमें इस सबसे बड़ा काम है जो इसको छीलना। तो ये ऊपर का जो है ना, इसको आधा काट दीजिए या फिर ऐसे घुमा कर तोड़ने से भी ये टूट जाता है। तो काटने के बाद अभी जूस बनाना हो अगर तो पहले हम यहाँ बीच से काट करके आधे से हम जूस बना लेते हैं। अगर पूरा का बनाना हो तो थोड़ा समय ज़्यादा लगेगा। आधा अगर आप काट के फटाफट छील लेते हैं तो जल्दी हो जाएगी। तो सबसे जो अनानास छीलना मुश्किल होता है मतलब चाकू कुछ लोग बोलते हैं बड़ा चाकू होगा तभी ये छीलना इसका संभव है, पर ऐसा कुछ भी नहीं है। इसके लिए चाकू जो है आप कोई भी ले सकते हैं, बशर्ते कि उस चाकू में धार होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल सिंपल सा चाकू जो हमारे घर पे, यानी आपके घर पे भी ऐसा चाकू इस्तेमाल होता होगा। तो ये धार देखिए होना बहुत ज़रूरी है। अगर इसके दांत थोड़े और बड़े हों तो और जल्दी जल्दी कट जाता है। तो चूँकि हमें यहाँ पे जूस तैयार करना है तो छिलके जो है ना हम ऊपर ऊपर से पूरा इस तरह से निकाल लेंगे। और ये जो देख रहे हैं ना, इसका जो आँख है, इसको खाने से ना मुँह में खुजली आती है। और जूस अगर निकाल लेंगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो सीधा सीधा हम यहाँ क्या करेंगे, कट करके पीसेस इसके निकाल लेंगे। अगर खाने का मन हो, यानी मुँह में मेरे तो पानी आ रहा है तो बीच से ऐसे कट कीजिए, ऊपर ऊपर का ये जो है इसे निकाल दीजिए और ये बीच वाला आप खा सकते हैं। मतलब कि पीसेस भी खाना हो गया और जूस भी बन जाएगा। और वो जो आपने आँख, हम लोग तो आँख बोलते हैं, यानी कि जो डॉट डॉट है, उसको ऐसे मुँह में नहीं खाना है, नहीं तो आपके जीभ में खुजली आने लगेगी। तो जूस बनाकर जब ये छान कर निकल जाता है ना तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर खुजली नहीं आएगी। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। अगर आपको पसंद नहीं हो तो नहीं डालिएगा। दूसरा चीज़ है काला नमक। अब अगर जीरा का पाउडर डालना चाहें भुना हुआ तो वो इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो बस दो आइटम पर्याप्त है इसमें। प्लेन नमक की भी ज़रूरत नहीं है, काला नमक में ऑलरेडी इतना स्वाद होता है और हेल्दी भी है। तो इसे बस इस तरीके से जार में पीस लीजिए। अगर आपके पास जूसर है तो जूसर में भी आप बहुत अच्छे से बना सकते हैं। अगर जूसर नहीं है तो जार हमारे लिए पर्याप्त है। फटाफट इस तरह से कोई कॉटन का कपड़ा बर्तन के ऊपर डाल करके आराम से इसे धीरे धीरे जूस से निचोड़ कर निकाल लीजिए। मतलब कि इतना जल्दी निकल जाता है और बस उतना देर का ही काम है। मतलब जब तक उतनी ही देर आपको लगेगा कि जूस कोई बना कर दे दे, पर जैसे ही आपने जूस बनाया, बस फटाफट एक गिलास लाइए और ग्लास में इसे सर जिस किसी को अगर सर्व करना है तो उनके लिए भी या फिर आप खुद पीना चाहते हैं तो खुद के लिए भी। और यहाँ पे मैंने क्या किया कि पाइनएप्पल का एक बड़ा सा स्लाइस निकाल के रखा है और ऊपर से मैंने थोड़ा सा चाट मसाला डाला है। और इसे इस स्लाइस को लगा दीजिए, देखने में भी खूबसूरत और मतलब ऐसा पीने से पहले ही ऐसा मन करेगा आपको कि एक बार थोड़ा इसे मैं अच्छे से या तो फ़ोटो निकाल लूँ या फिर थोड़ी देर देखती रहूँ। तो बस एक पाइप लगाइए, यानी स्ट्रॉ जो भी आपके पास हो, और फटाफट इसे पी लीजिए। और अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। आपने देखा कितना आसानी से फटाफट हमने जूस तैयार कर लिया और ये काफ़ी हेल्दी भी होता है। अगर किसी को प्रॉब्लम है, ठंडा असर करता हो तो इसे थोड़ा आप गुनगुना करके भी पी सकते हैं। और इस तरीके से bye bye, good bye, thank you.